जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में हम सीखेंगे एक्सपायरी डेट के बारे में, जो क्लास नंबर होगा थर्टी फोर, टैली का क्लास नंबर थर्टी फोर है। और दोस्तों अगर आप बैक का वीडियो नहीं देखे हैं, टोटल वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप playlist पे चले जाइए और सारे वीडियोस को आप एक एक करके ज़रूर देखें ताकि आपको टैली अच्छा से समझ में आए। तो आज के क्लास में हम एक्सपायरी डेट जीएसटी के साथ में हम इन्वॉल्व करेंगे और दोनों ऑप्शन को एक साथ हम यहाँ पे मर्ज करके देखेंगे। तो टैली में हम एबीसी के नाम से कंपनी बना लेते हैं। आपके पास ऑलरेडी कंपनी होगा, आप कंपनी को ओपन कर लें, या आप नया से काम करना चाहते हैं तो आप भी एक नई कंपनी बना लें। कंपनी बनाने के बाद आपको गेटवे ऑफ टैली में रहते हुए एफ इलेवन प्रेस करना है फीचर के लिए। एफ इलेवन प्रेस करने के बाद इन्वेंट्री फीचर में जाना है। इन्वेंट्री फीचर में जाने के बाद यहाँ पे स्टोरेज एंड क्लासिफिकेशन में एक ऑप्शन दिखाई देगा मेंटेन बैच वाइज डिटेल्स का, तो इस ऑप्शन को आपको यस करना है। उसके बाद set expiry date for batches का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे भी यस करना है। यस करने के बाद इंटर करके फाइनली इसे एक्सेप्ट कर लेना है। अब दोस्तों एक्सेप्ट करने के बाद आपको क्वाइट से बाहर आ जाना है गेटवे ऑफ टैली में। अब आपको कुछ लेज़र की ज़रूरत पड़ेगी, तो लेज़र बनाने के लिए हमें अकाउंट्स इन्फो में जाना है, लेकिन दोस्तों हमें साथ में जीएसटी पे भी वर्क करना है, तो हमें जीएसटी भी यस करने होंगे। इसके लिए पुनः एफ इलेवन करना है, टैक्सेशन में जाना है, इंटर करना है। इंटर करने के बाद जीएसटी ऑप्शन को यस करेंगे, जीएसटी डिटेल्स को यस करेंगे, स्टेट डालेंगे और यहाँ पे जीएसटी नंबर डाल लेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। इंटर करेंगे और फाइनल एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोस्तों मेरा एक्सपायरी डेट, बैचेज और जीएसटी दोनों ऑप्शन इस फीचर्स में यस हो चुके हैं। अब हमें लेज़र बनाने की ज़रूरत है, तो लेज़र बनाने के लिए गेटवे ऑफ टैली में जाएंगे, अकाउंट इन्फो में जाएंगे और यहाँ से जाएंगे हम लेज़र में। फिर करेंगे क्रिएट, एक लेज़र हम सेल्स के नाम से बनाएंगे, तो सेल का लेज़र चला जाएगा अंडर सेल अकाउंट में, तो इसे हम अंडर सेल्स अकाउंट में डाल लेंगे। उसके बाद इंटर करेंगे, जीएसटी को अप्लीकेबल करेंगे, डिटेल्स को नो रखेंगे, टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स को रखेंगे। अब यहाँ पे इंटर करेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। एक लेजर बनेगा परचेज के नाम से, तो परचेज का हम एक और लेजर बनाएंगे, अंडर हम इसे डालेंगे परचेज अकाउंट में। इन्वेंट्री वैल्यू are affected no yes रहेगा, type of ledger not applicable, GST को अप्लीकेबल रखेंगे, डिटेल्स को नो रखेंगे, यहाँ पे सप्लाई में गुड्स को डाल करके और एक्सेप्ट करेंगे। एक बनेगा सीजीएसटी का लेजर, तो सी जी एस टी का लेजर बना लेते हैं, इसे अंडर डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, तो यहाँ से हम डाल लेते हैं ड्यूटीज एंड टैक्सेज। इंटर करने के बाद यहाँ से जीएसटी सेलेक्ट करेंगे, सी है तो सेंट्रल टैक्स, परसेंटेज सिक्स रख लेते हैं, राउंडिंग मेथड नॉट अप्लीकेबल और इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। एक बनाएंगे एस जी एस टी के नाम से, ड्यूटीज एंड टैक्सेज में डालेंगे जीएसटी और state tax percentage six, rounding method not applicable और इसे भी एक्सेप्ट करेंगे। तो दोस्तों लेजर का वर्क हो जाता है। अब हमें इसके बटन से बैक जाना होगा। अब हमें कोई ऐसा प्रोडक्ट चुनना है जिसमें हम एक्सपायरी डेट भी लगा लें, तो इसके लिए हमें जाना है इन्वेंट्री इन्फो में, यूनिट ऑफ मेजर में और क्रिएट में। पहले पीसी का एक यूनिट बना लेंगे, P I C E S, Unicode में हम पी सी एस को सेलेक्ट कर लेंगे और इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। एस्केप से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद स्टॉक ग्रुप में जाते हैं और एक ग्रुप बना लेते हैं जनरल स्टोर के नाम से, स्टोर। इंटर करने के बाद अंडर हम इसे प्राइमरी में डालेंगे और इंटर कर लेंगे। उसके बाद बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद हमें जब स्टॉक आइटम बनाना है और क्रिएट करना है तो यहाँ पे कुछ विशेष ध्यान रखना होगा। जैसे मान लिया जाए एक लॉक्स का हम आइटम बना लेते हैं, इंटर करते हैं, अंडर हम जनरल स्टोर डाल लिए, यूनिट पीस डाल लिए, मेंटेन बैचेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे यस करेंगे। मैन्युफैक्चरिंग डेट तो यस रहेगा मेरा और एक्सपायरी डेट यस रहेगा। मतलब हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डेट भी डालेंगे, एक्सपायरी डेट दोनों डालेंगे। आप चाहें तो दोनों में से कोई एक डाल सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग डेट्स भी डाल करके छोड़ सकते हैं और एक्सपायरी डेट भी सिर्फ डाल सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग नहीं भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों डेटेड यस रहेंगे, स्टैंडर्ड रेट नो रहेगा। जीएसटी को अप्लीकेबल रखेंगे, डिटेल्स को हम यहाँ पे कर लेंगे यस, डिस्क्रिप्शन में डालेंगे गुड्स, एचएसएन कोड में एचएसएन कोड वैल्यू दे देंगे, कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू और टैक्सेबिलिटी में हम यहाँ पे टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे रिसर्च चार्ज अप्लीकेबल नो रहेगा और यहाँ पे इनपुट क्रेडिट भी नो रहेगा। अब यहाँ पे इंटीग्रेटेड टैक्स पूछेगा तो 12% टैक्स डालेंगे, जिसमें सेंट्रल 6%, स्टेट 6% और केस 0%। टाइप और सप्लाई में गुड्स को रखेंगे और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बटन से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आप परचेज करने के लिए अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे, इंटर करेंगे। परचेज के लिए एफ नाइन प्रेस करेंगे, परचेज ओपन हो जाएगा। सप्लायर इनवॉइस नंबर डाल देते हैं, डेट आज का पार्टिकुलर ले ही लेगा। पार्टी नेम में हम यहाँ पे कैश डालेंगे और इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद परचेज का लेजर यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे लॉक्स आइटम डालेंगे, इंटर करेंगे। लॉक्स आइटम डालने के बाद यहाँ पे एक्टिवेट बैचेज का ऑप्शन दिखाई देगा, तो बैचेज में हम न्यू नंबर में जा करके एक डालेंगे और क्वांटिटी हम हंड्रेड डालते हैं, रेट यहाँ पे दस के रेट से डालते हैं, इंटर कर लेते हैं। यहाँ पे बैचेज में मैन्युफैक्चरिंग डेट ऑटोमेटिक ले लेगा और यहाँ पे एक्सपायरी डेट हम हंड्रेड डेज का डाल देते हैं। इंटर करने के बाद यहाँ से हम इसे एक बार इंटर और करेंगे और सी जी एस टी हम यहाँ पे चार्ज करेंगे, इंटर। लेकिन दोस्तों सी जी एस टी में यहाँ पे ऑटोमेटिक अमाउंट नहीं कटा क्योंकि यहाँ पार्टी नेम में कैश है, तो हम पार्टी नेम को चेंज करेंगे, यानी पार्टी नेम में किसी पार्टी का नाम डालेंगे। तो यहाँ पे कर्सर रख करके ऑल्ट सी करेंगे और एक नाम डाल लेते हैं, जैसे राजी डाल लेते हैं। अंडर हम इसे डाल लेते हैं सन्ड्री क्रेडिटर में, बिल बाय बिल को नो रखते हुए इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, इंटर इंटर। अब हम इंटर कर करके आगे बढ़ेंगे, सी जी एस टी ऑटोमेटिक कट जाएगा, फिर एस जी एस टी हम यहाँ पे चार्ज करेंगे, इंटर करेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये दोस्तों परचेज हो गया आपका बैचेज के साथ में, एक एक्सपायरी डेट के साथ में। अब सेल करना है तो सेल करने के लिए एफ एट प्रेस करेंगे, सेल खुलेगा। रेफरेंस नंबर हम दो डाल लेते हैं, पार्टी नेम हम सेल के लिए कैश डाल सकते हैं और इंटर करेंगे।
इंटर करने के बाद सेल का लेजर डालेंगे, नेम ऑफ आइटम में लॉक्स डालेंगे। जैसे हम यहाँ पे डालेंगे ये आपको दिखाई देगा नंबर वन में कितने दिन का एक्सपायरी है और बैलेंस क्या है। तो ये सारे चीज़ यहाँ पे दिखाई देंगे। हम यहाँ पे ट्वेंटी पीस डालते हैं रेट और ट्वेंटी के रेट से हम बेच भी लेते हैं, इंटर करते हैं। यहाँ पे आपको मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी दोनों डेट यहाँ पे शो करेंगे। इंटर करने के बाद हम इसे इंटर करेंगे और सी जी एस टी चार्ज करेंगे, इंटर। फिर हम यहाँ पे S G S T charge करेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप C G S T, S G S T के साथ में एक्सपायरी डेट और बैचेज का ऑप्शन आसानी से कर पाएंगे। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।